Nasty को healthy बनाने के लिए मैंने यूज किया है इसमें पोहा और सिर्फ ये पांच मिनट में ये नास्ता बनके तयार हो जाएगा. और पोहे के साथ मैंने क्या मिलाया ऐसा जिससे ये बहुत ही ज़्यादा energetic हो जाएगा और ये पांच मिनट में ही बनके तयार हो जाएगी. तो सबसे पहले आपको जितना बनाना है उतने आपको पोहे लेने हैं तो मैंने एक कटोरी का यूज किया है, एक कटोरी मैंने पोहा लिया है आप कोई भी पोहे ले सकते हैं, मोटा पतला जो भी होए आपके घर में अराम से ले सकते हैं और इसे आपको एक से दो पानी तक, जितने भी white portion है, सभी को अच्छी तरह से निकाल लेने हैं, जितने भी dust वगारा है, सभी निकल जाने चाहिए, अब मैं कुछ चीजे एच करने वाली हूँ, जिससे इसका स्वात कई गुना पढ़ जाएगा, तो आपको डालने हैं, एक च कट्स करके, बारिक बारिक प्याज कट्स कर लेना है, उसके बाट डालना है, अब चलिए एक चीज और है, जिससे ये बहुत ही healthy हो जाएगी, अब मैं वो चीज टालने वाली हूँ, तो जितना मैंने पुहा लिया है, उतना ही मैंने लिया है सत्तू, ये देखे, अगर आप ठीक कम तेल में ये नास्ते को मैं बनाने वाली हूँ, तो बीना पानी डाले, आपको सबसे पहले अच्छी तरह से mix कर लेने पड़ेंगे, हलके से ही पानी थे, देख सकते हैं, जितने में मेरे पुहे अच्छी तरह से फूले थे, उसी में मैंने सत्तू को डाल लिया है, औ अब क्या करना है, थोड़ा सा मैंने हल्दी डाल दिया है, ताकि अच्छा सा color निकल के आए, और हलके सा हल्दी डाल के भी मैं अच्छी तरह से mix कर लूगी, और ये नास्ता बहुत ही कम तेल में बनता है, और मैंने सोट रेसिपी भी डाल रखे है, अगर नहीं देखिया है तो जाके मेरे चैनल में देख सकते हैं, और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर कर ले, और ये देखिया, अच्छी तरह से मेरे बेटर तेयार हो चुके हैं, हलका से मैंने पानी डाला है, क्योंकि हातों में मेरे बेटर चिपक रहे थे, इसलिए मैंने बहुत ही हल अगर सा तू डालेंगे न तो बहुत ही अच्छा सा टेस्ट भी आता है अगर कभी ट्राइन नहीं की हैं इन तरीके को नास्ते बनाने के तो मेरे चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए आप क्या करना है यह देखिए नीबू के छोटे परसं सा आपको गोला कर लेना है यह देखिए बहुत ही आसान तरीके से हो जाएंगे और अच्छी तरह से गोला करने के बाद आप चली मैं इसे कैसे सेव देती हूँ आप चाहे तो अपने मन पसंद के अकार का सेव दे सकते हैं तो मुझे बहुत ही सोटकट लगता है और यह देखिए मैं अच्छी तरह से प्रेस करके साइट की जो कोर्नर है उसे आपको पतला करना है और इसे हलको हाथों से दबा दबा के अच्छी तरह से सेट कर लेना है यह देखिए टिक्की के सेफ में मैंने बना लिये हैं और सभी टिक्की हमारी अच्छी तरह से बन चुकी है तेल को मैंने हलका सा गर्म कर अब मैं इसमें डालने वाली हूँ, मैं करने वाली हूँ सेलो फ्राइ, आप चाहे तो इसे डिब फ्राइ भी कर सकते हैं, आपके उपर है, बहुत ही कम तेल में और बहुत ही सोटकर तरीके से बिलकुल ही यूनिक सा नास्ता आपके तयार हो जाएगा, पोहे और सत्तु से, ज अच्छी तरफ से दोनों तरफ से इसे अलट पलट के सेक लेना है, आपको नास्ते वाली रेसिपी काफी पसंद आई होगी, और मैंने हेल्दी नास्ते में बहुत सारे ऐसे आडिया लगाए हैं, जो आपको काफी पसंद आए होंगे, अगर हेल्दी नास्ते आपको देखन अजया है?